दोस्तों, क्या आप भी कंप्यूटर पर लगातार काम करते हैं या गेम खेलते हैं या मोबाइल की स्क्रीन पर घंटों देखते हैं और अक्सर आपकी आंखें सूखा महसूस करती हैं या आपकी आंखों को अक्सर आप मसलते रहते हैं और अब आपको धुंधला दिखने लगा है या आपको आंख में कोई चोट लगी थी और चोट लगने के कुछ दिनों बाद धुंधला दिखने लगा है या बिल्कुल दिखाई देना बंद हो गया है, तो हो सकता है आपको पुतली में keratoconus या कॉर्नियल स्कार हो गया हो। और क्या आप जानते हैं इसका इलाज DALK या Deep Anterior Lamellar Keratoplasty नामक ऑपरेशन से संभव है? आज हम इसी ऑपरेशन के बारे में बात करेंगे कि कैसे ये ऑपरेशन आपको लाभान्वित कर सकता है और कैसे ये ऑपरेशन नॉर्मल corneal transplant या penetrating keratoplasty से अलग है। नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Neha Pathak thydoc health पे आपका स्वागत करती हूँ। Thydoc Health आपको साइंटिफिकली बैक्ड, सही और ज़रूरी मेडिकल एजुकेशन आसान शब्दों में देने के लिए प्रतिबद्ध है और आगे भी ऐसी ज़रूरी मेडिकल जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ये वीडियो अपने दोस्तों और परिवार में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, किसी इंसान के आंख के कॉर्निया या हीरे में छह परतें होती हैं। सामने से अगर शुरू करें तो इनमें से पहली परत है एपिथेलियम, दूसरी बोमन्स मेम्ब्रेन, फिर स्ट्रोमा, फिर डुआज लेयर, डेस्मेट्स मेम्ब्रेन और अंदर एकदम अंत में एंडोथेलियम। ऐसे केसेस जहां कॉर्निया की बाहर की तीन परतों में खराबी हो और अंदर की लेयर्स यानी डेस्मेट्स मेम्ब्रेन और एंडोथेलियम बिल्कुल ठीक हो, यहाँ DALK ऑपरेशन किया जाता है। कई साल पहले तक इन बीमारियों के लिए penetrating keratoplasty की जाती थी, जिसमें पूरे कॉर्निया को यानी छः की छः परतों को ट्रांसप्लांट किया जाता था। पर DALK एक तरह का लैमेलर ट्रांसप्लांट है, यानी इसमें कॉर्निया की आगे की कमज़ोर या ख़राब परतों को ही डोनर के कॉर्निया से बदला जाता है। जहां penetrating keratoplasty में ग्राफ्ट रिजेक्शन होने के चांसेस ज़्यादा होते हैं, इसलिए फिर ऐसी नई तकनीकों का आविष्कार हुआ जहां सारी परतों को बदलना ज़रूरी नहीं होता। DALK कम रिस्की तकनीक है इसलिए क्योंकि इसमें कॉर्निया की आखिरी दो परतों को बचाया जाता है। दोस्तों, आइए अब उन बीमारियों के बारे में जानते हैं जिनमें इस ऑपरेशन से फ़ायदा हो सकता है। पहली, keratoconus, जहां मरीज का नॉर्मल गोलाकार कॉर्निया कोनिकल हो जाता है। दूसरी, कॉर्नियल स्कार या कॉर्निया पर सफ़ेद निशान जो किसी चोट या कॉर्नियल इन्फेक्शन के बाद हो सकता है। तीसरी, कॉर्नियल डिस्ट्रॉफीज, जिसमें कॉर्निया की अग्रिम परतों पर वंशानुगत या हेरिडिटरी कारणों से निशान हो जाते हैं। अन्य बीमारियां जैसे ocular surface disease, limbal stem cell deficiency, ऑक्यूलर पेम्फिगॉइड और केमिकल या थर्मल बर्न्स में भी DALK और अन्य ऑपरेशन जैसे लिम्बल स्टेम सेल ट्रांसप्लांट और एमनियोटिक मेम्ब्रेन ट्रांसप्लांट मिलके बेहतरीन रिजल्ट्स दे सकते हैं। अब जानते हैं कि DALK ऑपरेशन किस तरह सुपीरियर है penetrating keratoplasty से। सबसे पहले तो दोस्तों, शोध में पाया गया है कि ग्राफ्ट रिजेक्शन की दर DALK ऑपरेशन में कम होती है। दूसरा, जहां penetrating keratoplasty ऑपरेशन के 24 महीने बाद भी एंडोथीलियम की कोशिकाओं का लॉस चलता रहता है, वहीं DALK ऑपरेशन में मात्र 6 महीने बाद ही एंडोथीलियल कोशिकाओं का घनत्व स्थिर हो गया, यानी उनका लॉस बंद हो गया। तीसरा, DALK ऑपरेशन के बाद ऑपरेशन का घाव जल्दी भर जाता है और टांके भी penetrating keratoplasty की तुलना में जल्दी खोल दिए जाते हैं। चौथा, DALK ऑपरेशन में जटिलताएं कम हैं। और पांचवा, penetrating keratoplasty की तुलना में DALK ऑपरेशन के बाद स्टीरॉयड आई ड्रॉप्स का ज़्यादा दिन इस्तेमाल नहीं करना पड़ता है। दोस्तों, इसका एक और फ़ायदा है, वह ये कि अगर मृत डोनर के कॉर्निया की एंडोथीलियम स्वस्थ नहीं हो तो वह penetrating keratoplasty के लिए काम नहीं आ पाएगा और वह कॉर्निया वेस्ट चला जाएगा। पर अगर DALK Surgery की ज़रूरत हो तो वही कॉर्निया काम में आ सकता है। पर इस ऑपरेशन को वही कॉर्निया सर्जन्स कर सकते हैं जो इसमें एक्सपर्ट हों, जिन्होंने इस टेक्निक में विशेष ट्रेनिंग या फेलोशिप की हो, क्योंकि यह एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स टेक्निक है। आइए अब जानते हैं कि इस ऑपरेशन की तैयारी के लिए क्या-क्या किया जाता है। सबसे पहले तो आपका और आपकी आंखों का क्लिनिकल एग्जामिनेशन होता है और ऑपरेशन प्लान करने के बाद आपका प्री एनेस्थेटिक चेकअप भी होता है। और अगर आप किसी बीमारी के लिए कोई दवा ले रहे हैं तो आपकी स्थिति और स्वास्थ्य के अनुसार कंटिन्यू की जा सकती हैं या ऑपरेशन तक बंद भी की जा सकती हैं। अगर आपका ऑपरेशन पूरी बेहोशी में प्लान किया गया है तो ध्यान रखें, ऑपरेशन वाले दिन आपको अपनी लास्ट मील यानी आखिरी खाना या पीना 6 से 8 घंटे पहले ले लेना है और उसके बाद कुछ भी खाना या पीना नहीं है। ये ऑपरेशन आँख को सुन का इंजेक्शन देने यानी ब्लॉक के बाद भी किया जाता है। एनेस्थीसिया कौन सा होगा यह आपका ऑपरेटिंग सर्जन और एनेस्थेटिस्ट मिलके तय करते हैं। ऑपरेशन के बाद आपको कुछ देर रिकवरी रूम में रखा जाता है और उसके बाद आप अपने अटेंडेंट के साथ उसी दिन घर लौट सकते हैं। घर पर आंखों में डालने के लिए आपको कुछ एंटीबायोटिक और स्टीरॉयड आई ड्रॉप्स दी जाती हैं। घर पर आपको कुछ लक्षणों का विशेष ध्यान रखना होता है, जैसे कि आंखों का लाल होना, आंखों में दर्द होना, आंखों में चुंधियाँ आना, आंखों से मवाद आना, बुखार आना। अगर इनमें से कोई भी लक्षण आपको हो तो तुरंत आपको अपने ऑपरेटिंग सर्जन से संपर्क करना चाहिए।
ऐसा इसलिए क्योंकि ये लक्षण ग्राफ्ट रिजेक्शन या आंख में इन्फेक्शन के हो सकते हैं। अगर समय रहते इलाज ना किया जाए तो हम अपनी कीमती cornea transplant को खो सकते हैं। तो दोस्तों, हमने जाना इस नई कॉम्प्लेक्स टेक्निक के बारे में जिसे DALK Surgery या Deep Anterior Lamellar Keratoplasty भी कहते हैं और कैसे ये कॉर्निया सर्जरी की एक सुपीरियर टेक्निक है। दोस्तों, आई फ्लू की बीमारी जिसे हम कंजंक्टिवाइटिस कहते हैं साइंटिफिक टर्म्स में, वह आँख की एक बहुत ही कॉमन समस्या है। अगर आप इस बीमारी के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो राइट में दिए गए वीडियो लिंक पर क्लिक करें। धन्यवाद।